जय हिंद जय भारत दोस्तों, यहाँ पर आप इजी वे में देख सकते हैं मैंने लिख क्या रखा है। तो गाइज यहाँ पर आप सबको बिल्कुल आसानी से दिख रहा है यातायात। ओके, तो आइए इसको अब गहराई से समझते हैं। तो गाइज यहाँ पर मैंने आसानी से लिख क्या रखा है। गाइज यहाँ पर आपको दिख रहा है यातायात, और इसको इंग्लिश में क्या कहते हैं, ट्रैफिक, transport और मार्चिंग, और भी हम कहते हैं इंग्लिश में, तो वो आपको घबराना नहीं है, आप सर्च मारकर देख सकते हैं। गाइज यहाँ पर आप सबको आसानी से दिख रहा होगा आना जाना और आने जाने का साधन। क्लियर? आना जाना आने जाने का साधन ही आपको कहलाता है यातायात। मतलब एक जगह से दूसरी जगह, यहाँ से यहाँ और यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ, मतलब किसी भी चीज़ को एक जगह से दूसरे जगह जाना ही आपको कहलाता है यातायात। नहीं समझे? आपको समझ में आ गया है, लेकिन आप डरते हैं। यहाँ पर आपको ख्याल रखना है कि किसी भी चीज़ को, या हम हो या कोई सामान हो, कोई भी हो, बस एक जगह से दूसरे जगह जाता हो ना, तो वो आपको क्या कहलाता है, यातायात कहलाता है। ठीक है, और मैंने यहाँ पर आगे लिखा है कि आने जाने का साधन ही, आने जाने का साधन, साधन कहने का मतलब जरिया ही आपको कहलाता है यातायात। समझें नहीं समझें? गाइज यहाँ पर समझिए, यहाँ पर आप सबको बिल्कुल आसानी से दिख रहा होगा साइकिल, मोटरसाइकिल, स्कूटर, कार, रेलगाड़ी, bus, truck, tractor, jeep, auto rickshaw और जहाज आदि। गाइज ये सब से हम एक जगह से दूसरे जगह जाते हैं या नहीं जाते हैं? जाते हैं। तो गाइज ये सब से एक जगह दूसरे जगह जाते हैं, तो ये जाने का साधन ही आपको क्या कहलाता है, यातायात कहलाता है। भाई साहब हमारा गाड़ी क्या है, एक साधन है, साधन है कि नहीं, मतलब जरिया है कि नहीं, गाड़ी के द्वारा हम एक जगह से दूसरे जगह जाते हैं, तो गाड़ी हमारा एक तरह का साधन है, और आने जाने के साधन, आना जाना साधन ही आपको कहलाता है यातायात। तो आप बिल्कुल समझ गए। नहीं समझ में आया, नहीं समझ में आया तो आप नीचे ज़रूर लिखिएगा, और समझना और ना समझना सिर्फ आपके ऊपर निर्भर करता है। ठीक है, तो बने रहिए और जुड़े रहिए, और कोई दिक्कत हो तो नीचे ज़रूर लिखिए।